जय हिंद साथियों, welcome to self study classes with Sumit Jain YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में पढ़ने वाले हैं। वर्ग तीन एमपी टेट से संबंधित बहुत सारा ऐसा मटेरियल है जो आपको याद रख लेना है, ठीक है। हाँ, तो सभी लोगों को याद रख लेना है। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं। ये तो खैर ठीक है कि भारत की स्थिति ये उत्तरी गोलार्ध आठ अंश चार से उत्तर सैंतीस अंश छः से उत्तरी अक्षांश तथा अड़सठ अंश सात से पूर्व से संतानवे अंश पच्चीस पूर्वी देशांतर, ये इसका क्या होगा, भारत की स्थिति और विस्तार हो गया, ठीक है। भारत की उत्तर से दक्षिण की लंबाई तीन हजार दो सौ चौदह किलोमीटर है। भारत की पूर्व से पश्चिम की लंबाई दो हजार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर है। भारत में कर्क रेखा गुजरती है तो आठ राज्यों से होकर गुजरती है, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, यहाँ से होकर के गुजरती है, ठीक है। अब आपसे पर्वत शिखर पूछ लिए जाएंगे, एक आध पर्वत शिखर जरूर पूछेगा, इसके बारे में आपको याद रख लेना है। सबसे पहले तो माउंट एवरेस्ट आता है जिसे सागर माथा कहा जाता है, ठीक है। इसकी जो ऊंचाई है वो आठ हजार आठ सौ अड़तालीस नेपाल में है, नेपाल में स्थित है, तो याद रख लेना। कंचनजंगा ये आठ हजार नौ सौ पाँच सौ अंठानवे है, सिक्किम में है, भारत में, ठीक है। मकालू आठ हजार चार सौ इक्यासी नेपाल में है। धौलावीरा ये आठ हजार एक सौ बहत्तर है, इसकी ऊंचाई नेपाल में। नंगा पर्वत आठ हजार एक सौ छब्बीस जम्मू कश्मीर में है। अन्नपूर्णा आपसे पूछा जाएगा नंगा पर्वत कहाँ है, तब आपको पता होनी चाहिए। अन्नपूर्णा पूछा जाएगा, ये आठ हजार आठ हजार अठहत्तर है, नेपाल में है, ठीक है। नंदा देवी सात हजार आठ सौ सत्रह उत्तराखंड में है, ठीक है। और केदारनाथ छह हजार नौ सौ पैंतालीस उत्तराखंड में। गॉडविन ऑस्टन के टू आठ हजार छह सौ ग्यारह है, है ना, ये भारत में है। और गोसाई थान आठ हजार जीरो सत्ताईस है, मतलब आठ हजार सत्ताईस चीन में है। राकापोसी ये सात हजार सात सौ अठासी लद्दाख में है। तो ये जो चोटियां हैं इनको आपको याद रख लेनी है, ठीक है। ये सारी की सारी चोटी कहीं ना कहीं आपसे जरूर पूछी जाएंगी, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, चाहे वो नंदा देवी हो या माउंट एवरेस्ट हो, कुछ भी हो, आपसे जरूर पूछी जाएंगी, एक आध तथ्य पूछ लिया जाएगा। अब कुछ और तथ्य हैं। भारत का दक्षिणी बिंदु इंदिरा पॉइंट है निकोबार में, भारत का उत्तरी बिंदु इंदिरा कॉल है, ठीक है। भारत का पूर्वी बिंदु बलांगू अरुणाचल प्रदेश, भारत का पश्चिमी बिंदु सरक्रीक। इस प्रकार से कुछ प्रश्न पूछे जाएंगे। और भी देख लेते हैं, और भी कुछ महत्वपूर्ण हैं जिनको जानना आपको बहुत ही महत्वपूर्ण है, है ना। कुछ रेखाएं हैं उनसे संबंधित। रेड क्लिफ आपको पता होगा भारत और पाकिस्तान से संबंधित मध्य में है। मैकमोहन भारत और चीन, डूरंड रेखा भारत और अफगानिस्तान, लेकिन अब अफगानिस्तान पाकिस्तान के बीच, ठीक है। तो ये चीज आपको याद रख लेनी है।
है ना। और शून्य रेखा भारत एवं बांग्लादेश के बीच। अड़तीसवीं समानांतर रेखा उत्तरी एवं दक्षिणी कोरिया के मध्य सीमा रेखा है। उनचासवीं समानांतर रेखा ये संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा के बीच सीमा रेखा है, है ना। मैगिनॉट रेखा फ्रांस तथा फ्रांस द्वारा खींची गई जर्मनी और फ्रांस के बीच है मैगिनॉट। तो ये रेखाएं हैं, इनके बारे में भी कभी पूछ लिया जाता है। सर्वाधिक लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन सा है? तो गुजरात है तटरेखा वाला राज्य। सबसे कम तटरेखा वाला गोवा है, तो ये चीज भी आपको याद रख लेनी। कोरोमंडल तट कन्याकुमारी कृष्णा, कृष्णा डेल्टा, है ना। गोलाकुंडा तट ये कृष्णा डेल्टा गोदावरी डेल्टा है, है ना। उत्तरी सरकार तट गोदावरी डेल्टा और उत्तरी तट है। पृथ्वी की चुंबकीय विषुवत रेखा दक्षिण भारत त्रिवेंद्रम में है। भारत की सबसे बड़ी स्थलीय सीमा किस देश के साथ? स्थलीय सीमा ये पूछी जाती है, बांग्लादेश के साथ लगती है। भारत की सबसे छोटी स्थलीय सीमा अफगानिस्तान से 106 किलोमीटर। इलायची की पहाड़ी किसे कहा जाता है? तो ये केरल में इलायची पहाड़ी है ना, आपको याद रख लेना। यहाँ पर एक शांत घाटी भी है, शांत घाटी जिसे साइलेंट वैली कहा जाता है, है ना, ये भी केरल में है। जैव विविधता के लिए जानी जाती है शांत घाटी, जैव विविधता, है ना। और जैव विविधता दिवस मनाया जाता है 22 मई को, सभी को पता है। और इलायची पहाड़ी भी केरल में है। गारो, खासी, जैंतिया पर्वत ये मेघालय में है, ठीक है। और मेघालय के मौसिनराम में सबसे ज्यादा जो वो होती है, वर्षा होती है, ये चीज भी याद रखनी है। भारत का सबसे बड़ा पठार जो है दक्कन का पठार है, मोस्ट इंपोर्टेंट दक्कन का पठार महाराष्ट्र में। भारत का सबसे ऊंचा पठार है लद्दाख का पठार, ठीक है। और भारत का सबसे ठंडा पठार ये लद्दाख का पठार है, है ना। सबसे ठंडा भी है, सबसे ऊंचा भी है। विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? तो विश्व का तिब्बत का पठार है। एमपी टेट 2011 में ये पूछा गया था। सब भारत विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? तो तिब्बत का पठार है। विश्व का सबसे बड़ा पठार कौन सा है? तो बड़ा बड़ा की बात आती है तो पामीर का पठार। भारत का रूर किसे कहा जाता है? छोटे नागपुर के पठार को, है ना। तो याद रख लेना, ये छोटे नागपुर का पठार झारखंड है ना। संसार की छत पामीर के पठार को कहा जाता है। तो ये चीज भी हमें याद रख लेनी है। यहाँ से एक आध क्वेश्चन आपकी एग्जाम में जरूर बनेगा, तो इन चीजों को आपको बिल्कुल परफेक्ट याद करके रखना है, ठीक है। और भी देख ले रहे हैं, भारत का सबसे ठंडा मरुस्थल ये लद्दाख भारत में है। भारत का सबसे बड़ा मरुस्थल थार, विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल सहारा अफ्रीका महाद्वीप में है। विश्व का सबसे गर्म मरुस्थल आटाकामा है, चिली पेरू में, है ना। आटाकामा ये गर्म मरुस्थल है। विश्व का सबसे ठंडा मरुस्थल गोबी है ना, ये चीन मंगोलिया में है। विश्व का सबसे ठंडा मरुस्थल है ये गोबी, और एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल भी माना जाता है गोबी, और विश्व का सबसे ठंडा मरुस्थल भी है, है ना।
और विश्व का सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला मरुस्थल, तो सबसे ज्यादा जनसंख्या घनत्व वाला विश्व का वो थार है। तो ये सारी की सारी चीजें याद रख लेनी है। और ये भारत का सबसे बड़ा मरुस्थल है, विश्व का सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व वाला मरुस्थल है, तो आपको याद रख लेना। मैं भारत की सबसे बड़ी झील है तो ये चिल्का झील है, याद रख लेना, ठीक है। विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है तो सुपीरियर झील है, है ना। विश्व की सबसे गहरी झील कौन सी है, तो गहरी झील जो है वो कौन सी है, विश्व की सबसे गहरी झील बेकाल झील है, है ना। और भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील बुलर झील है। विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील जो है कैस्पियन सागर विश्व की। भारत में खारे पानी की सबसे बड़ी झील सांभर झील है, राजस्थान में, याद रख लेना, ठीक है। भारतीय नौसेना प्रशिक्षण केंद्रीय झील जो है वो चिल्का झील है उत्तरी का, ये सबसे बड़ी तटीय झील मानी जाती है चिल्का झील, है ना। भारतीय नौसेना प्रशिक्षण केंद्र झील चिल्का झील है। भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील गोविंद वल्लभ पंत सागर है, है ना। तो ये झीलें भी आपको याद रखनी है। प्रमुख झीलें और देख लो, डल झील कहाँ पर है तो जम्मू कश्मीर में है, बुलर झील जम्मू कश्मीर में है, बेरीनाग झील जम्मू कश्मीर में है, सांभर झील राजस्थान में, पिछोला झील ये राजस्थान में है, राजसमंद झील भी राजस्थान, नैनीताल झील उत्तराखंड में, देवताल उत्तराखंड, ताल ताल आ रहा तो उत्तराखंड, ठीक है। हुसैन सागर आंध्र प्रदेश में, पुलिकट झील तमिलनाडु में पूछा जाता है, पुलिकट पूछा जाता है, लोकटक झील पूछी जाती है मणिपुर की, है ना। चिल्का झील उड़ीसा, लोनार झील महाराष्ट्र में है, पेरियार झील केरल और जो है अष्टमुदी झील ये केरल में है। तो इनको याद रख लेना है, झीलों से भी आपका क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इन सभी जो प्रश्न हैं उनसे हमें बिल्कुल परफेक्ट रहना है। विश्व का सबसे ऊंचा जो जलप्रपात है वो एंजल जलप्रपात है, है ना। विश्व के सबसे ऊंचा जलप्रपात माना जाता है। भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है कुंचिकल जलप्रपात, है ना, कर्नाटक में। ये चीज याद रखनी है, ठीक है, सभी को याद रखो। भारत की प्रमुख जो बहुउद्देशीय नदी घाटा परियोजना है, उनकी नदी घाटी परियोजना, उनके बारे में देखेंगे। यहाँ पर दोस्तों भारत का जो सबसे ऊंचा जलप्रपात है, यहाँ पर एक और नाम आपको आ रहा होगा, जोग या गरसोप्पा, है ना। ये जो है, सीधा गिरने वाला जलप्रपात है, तो आपको याद रख लेना, ये सीधा गिरने वाला जो शरावती नदी पर बना है जोग या गरसोप्पा, आप सभी लोगों को पता होगा। लेकिन जो कुचिकल जलप्रपात है ये चार सौ पचपन मीटर ऊपर से गिरता है, तो ये चीज भी आपको याद रखनी है, ठीक है। तो सभी को याद रख लेना है। भाखड़ा नांगल परियोजना, अगर आपके विकल्प में जोग या गरसोप्पा आता है तो आपको जोग या गरसोप्पा उत्तर लगाना है, कुचिकल आता है तो कुचिकल, ठीक है, है ना। भाखड़ा नांगल परियोजना ये सतलज नदी पर है, पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और राजस्थान ये लाभान्वित राज्य हैं। ब्यास परियोजना ब्यास नदी पर बना हुआ है, पर मतलब ये परियोजना है, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश की संयुक्त है। तो आपसे यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो भाखड़ा नांगल परियोजना है किन राज्यों की संयुक्त परियोजना है, तब आपको बताना होता पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और राजस्थान की। ऐसे ही ब्यास परियोजना भी पूछ ली जाती है, तब भी आपको बताना होती, तो आपको इनसे तैयार रहना है। दामोदर घाटी परियोजना ये झारखंड और पश्चिम बंगाल की संयुक्त परियोजना है। हीराकुंड बांध परियोजना ये उड़ीसा की है, ठीक है। मिट्टी का बना सबसे लंबा बांध है ये हीराकुंड। चंबल परियोजना चंबल नदी पर है, राजस्थान तथा मध्य प्रदेश की है ये, ठीक है। तुंगभद्रा परियोजना ये तेलंगाना तथा कर्नाटक की तुंगभद्रा नदी पर है। मयूराक्षी परियोजना पश्चिम बंगाल में है, है ना, मयूराक्षी नदी पर। नागार्जुन सागर परियोजना ये आंध्र प्रदेश तथा तेलंगाना की है, कृष्णा नदी पर। कोसी परियोजना ये बिहार तथा नेपाल की है, है ना, कोसी नदी पर। बिहार का शोक भी इसे कहा जाता है। गंडक नदी परियोजना गंडक नदी पर बिहार एवं नेपाल की है। महानदी डेल्टा परियोजना ये महानदी उड़ीसा में है। रिहंद परियोजना ये रिहंद नदी उत्तर प्रदेश में है। तो ये चीज आपको याद रखनी है। और देख लो, टेहरी बांध परियोजना ये उत्तराखंड में है, भागीरथी नदी पर। भद्रा परियोजना भद्रा नदी कर्नाटक। शारदा परियोजना शारदा और गोमती पर उत्तर प्रदेश में है। तुलबुल परियोजना झेलम नदी जम्मू कश्मीर में। सरदार सरोवर परियोजना ये नर्मदा नदी गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र तथा ये राजस्थान की संयुक्त परियोजना मानी जाती है सरदार सरोवर परियोजना। तो ये चीज आपको याद रखनी है, ठीक है। और भी देख लेते कुछ महत्वपूर्ण चीजें जो आपकी एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। नदियों के किनारे बसे प्रमुख नगर भी देख लो। आगरा ये यमुना नदी के किनारे है, बद्रीनाथ अलकनंदा के किनारे है, है ना। प्रयागराज गंगा जमुना के किनारे है, दिल्ली यमुना नदी के किनारे है, हरिद्वार गंगा नदी के किनारे है, कानपुर गंगा नदी के है, अयोध्या सरयू नदी के किनारे है, कोलकाता हुगली नदी के किनारे बसा है, लखनऊ गोमती नदी के किनारे है, डिब्रूगढ़ ये ब्रह्मपुत्र नदी के, जबलपुर नर्मदा नदी के किनारे है, कोटा चंबल नदी के किनारे है, कन्नौज ये गंगा नदी के किनारे है, श्रीनगर झेलम नदी के किनारे है, सूरत ताप्ती नदी के किनारे है, मथुरा यमुना नदी के किनारे है, जौनपुर गोमती नदी के किनारे और वाराणसी गंगा नदी के किनारे। तो ये जो गंगा नदी के किनारे बसे हैं और भी नदियों के किनारे बसे नगर हैं, उनको आप सभी को याद रख लेना है। इस प्रकार से भी प्रश्न पूछ लिया जाता है। भारत के पर्वतीय नगर देखो, गुलमर्ग ये जम्मू कश्मीर में है, ऊटी ये तमिलनाडु में, शिमला हिमाचल प्रदेश, दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल में, मसूरी उत्तराखंड, नैनीताल भी उत्तराखंड में है, मनाली हिमाचल प्रदेश में, रानीखेत उत्तराखंड में, अल्मोड़ा उत्तराखंड में, महाबलेश्वर ये महाराष्ट्र में है, धर्मशाला हिमाचल प्रदेश, माउंट आबू राजस्थान में है, मन्नार केरल में है और पचमढ़ी ये मध्य प्रदेश में है, ठीक है। मध्य प्रदेश की सर्वोच्च चोटी है यहाँ पर पचमढ़ी में धूपगढ़, ये चीज भी याद रखनी है सभी लोगों को। प्रमुख दर्रे देख लो, काराकोरम दर्रा पूछा जाए तो ये जम्मू कश्मीर में काराकोरम, जोजिला दर्रा जम्मू कश्मीर में, पीर पंजाल दर्रा ये भी जम्मू कश्मीर में है, ठीक है। तो इन सभी दर्रों को भी याद रख लेना है, पर्वतों को भी याद रख लेना है। बनिहाल दर्रा ये भी जम्मू कश्मीर में है, बुर्जिल दर्रा ये जम्मू कश्मीर में है, सिपकीला दर्रा हिमाचल प्रदेश में, रोहतांग दर्रा हिमाचल प्रदेश में है ना। और ये जो रोहतांग दर्रा के नीचे एक रोहतांग सुनर सुरंग है ना, अटल सुरंग रखा गया है उसका नाम हाल ही में, रोहतांग सुरंग का नाम अटल सुरंग। लिपुलेख दर्रा ये उत्तराखंड में है, नीति दर्रा उत्तराखंड में, नाथुला दर्रा सिक्किम में है, जेलेपला दर्रा भी सिक्किम में है, बोमडीला दर्रा अरुणाचल प्रदेश में, यांगयाप दर्रा अरुणाचल प्रदेश में है, दिफू दर्रा ये भी अरुणाचल प्रदेश में है, तुजू दर्रा मणिपुर में है, तुजू दर्रा। तो ये जो आपके दर्रे हैं ये भी आपको याद रखनी है। विश्व के प्रमुख रेगिस्तान देख लो, सहारा ये उत्तरी अफ्रीका में है, ठीक है, ये चीज आपको याद रख लेनी है, ठीक है। तो इसका क्षेत्रफल कितना है, चौरासी लाख वर्ग किलोमीटर है। Algeria, Chad, Libya, Mali, Mauritania, Niger, Sudan, Tunisia, मिस्र और मोरक्को देशों में फैला हुआ है सहारा। ऑस्ट्रेलियन ये पंद्रह लाख पचास हजार है इसका विस्तार। तो ये Great Sandy, Great Victoria, Simpson, Gibson, Stuart रेगिस्तान क्षेत्र इनमें से सम्मिलित हैं। गोबी का मरुस्थल दस लाख चालीस हजार वर्ग किलोमीटर मंगोलिया और चीन में है ये। थार का मरुस्थल, थार देख लो, थार का है दो लाख साठ हजार है ना वर्ग किलोमीटर, उत्तर पश्चिमी भारत और पाकिस्तान में है। आटाकामा एक लाख अस्सी हजार है, उत्तरी चिली व दक्षिण पेरू में है आटाकामा, है ना। तो ये मरुस्थल हैं जो आपको याद रख लेनी है, ठीक है। हाँ, और एक गोबी जो है विश्व का सबसे बड़ा ठंडा मरुस्थल भी माना जाता है, एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल भी माना जाता है। ये भारत का ठंडा मरुस्थल है, ठीक है, थार। तो आपको इन चीजों को याद रख लेनी है दोस्तों। ये थार विश्व का सबसे ज्यादा जनसंख्या घनत्व वाला मरुस्थल भी है। तो इन चीजों को हम याद रखेंगे और ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। और भी कुछ पर्वत देख लो, ब्लॉक पर्वत ये कहाँ पर है, बॉसजेस फ्रांस और सॉल्ट रेंज पाक, है ना। अपशिष्ट पर्वत विंध्याचल, सतपुड़ा, नीलगिरी, पारसनाथ राजमहल की पहाड़ियां भारत, ये अपशिष्ट पर्वत के उदाहरण हैं। बलित पर्वत हिमालय, अल्पास, यूराल, रॉकीज, एंडीज, ये बलित पर्वत कहलाते हैं। अरावली पर्वत अपशिष्ट पर्वत, विश्व का सबसे पुराना बलित पर्वत, इसकी सबसे ऊंची चोटी गुरु शिखर है, है ना, अरावली पर्वत, तो इसको भी याद रखनी है। और भी कुछ महत्वपूर्ण देख लो, सर्वोच्च शिखर हिमालय विश्व में माउंट एवरेस्ट है, 8838 नेपाल तिब्बत में है। भारत का के गार्बन ऑस्टिन जिसे के टू कहा जाता है, 8611 मीटर है इसकी, पाक अधिकृत कश्मीर में, ठीक है, याद रख लेना है। भारत स्थित हिमालय है, कंचनजंगा आठ हजार पाँच सौ अंठानवे मीटर है इसकी, सिक्किम नेपाल सीमा पर है, है ना, ये कंचनजंगा। भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है के टू, है ना। भूमध्य रेखा को दो बार काटने वाली नदी कांगो नदी है। मकर रेखा को दो बार काटने वाली नदी है लिम्पोपो नदी। अरब सागर में गिरने वाली नदी है नर्मदा और ताप्ती। डेल्टा नहीं बनाने वाली नदी है नर्मदा, है ना। नदी भारत के परिप्रेक्ष्य में देखो, भारत की सबसे लंबी नदी गंगा। बांग्लादेश में गंगा नदी किस नाम से जानी जाती है तो पद्मा। ब्रह्मपुत्र नदी का बांग्लादेश में नाम है तो जमुना। कर्क रेखा को दो बार काटने वाली नदी कौन सी है तो माही नदी है कर्क रेखा को, तो याद रख लेना माही नदी, ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। सर्वाधिक बार मार्ग बदलने वाली नदी कोसी नदी है। बिहार का शोक कोसी को कहा जाता है, बंगाल का शोक दामोदर को कहा जाता है, उड़ीसा का शोक महानदी को कहा जाता है, असम का शोक ब्रह्मपुत्र को, है ना। वृद्ध गंगा दक्षिण भारत की गंगा गोदावरी से वृद्ध गंगा और दक्षिण भारत की गंगा भी कहा जाता है। दक्षिण की गंगा कावेरी, है ना, कावेरी को भी कहा जाता है, और ये दक्षिण भारत की गंगा गोदावरी भी कही जाती है। ये चीज भी आपको याद रखनी है। उत्तर भारत की वरदान नदी गंगा नदी उत्तर भारत की। गंगा यमुना का संगम प्रयागराज, है ना। भारत की पवित्र नदी गंगा, गंगा और ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा मेघना, है ना। जब गंगा और ब्रह्मपुत्र की जो संयुक्त धारा बनती है तब मेघना कहलाती है। सुंदरबन डेल्टा ये गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी के यहाँ है, मतलब सुंदरबन डेल्टा। राष्ट्रीय नदी गंगा माजुली द्वीप ब्रह्मपुत्र नदी में है। विश्व का एकमात्र नदी द्वीप जो सबसे बड़ा नदी द्वीप है, मान के चलो कि जो माजुली द्वीप है ये ब्रह्मपुत्र नदी में है। पश्चिम की ओर बहने वाली नदी कौन सी है? नर्मदा ताप्ती। नमामि देव नर्मदे, नर्मदा नदी संरक्षण हेतु मध्य प्रदेश सरकार ने नमामि देवी नर्मदे ये जो नारा दिया था, है ना। गंगा नदी का उद्गम स्थल गंगोत्री गोमुख से, है ना। और विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरबन डेल्टा है। ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में जाना जाता है सांगपो नाम से। भारत में एकमात्र तैरता राष्ट्रीय उद्यान है कैमलमझाओ, स्थित है लोकटक झील में, है ना, मणिपुर में। तो ये चीज आपको याद रखनी है। इतनी चीजें तो आपको याद होनी ही चाहिए, ये हमेशा पूछी जाती हैं एग्जामों में, ठीक है। और भी कुछ देख लेते हैं। विश्व की सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी राइन नदी है। मर्रे डार्लिंग नदी ऑस्ट्रेलिया में है। चीन का शोक हंगाहो नदी को कहा जाता है। तेल नदी नाइजर नदी को कहा जाता है। विश्व की सबसे लंबी नदी नील नदी है। विश्व की सबसे बड़ी नदी है अमेजन बहाव में, है ना। यूरोपीय व्यापार की जीवन रेखा राइन नदी है। सबसे गहरी नदी है कांगो नदी, ठीक है। और भारत में जनसंख्या देख लो, जनसंख्या की दृष्टि भारत का सबसे बड़ा जो राज्य है उत्तर प्रदेश है। लिंगानुपात एक हजार पे नौ सौ तैंतालीस महिलाएं।
है ना। सर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज्य केरल, सबसे कम लिंगानुपात वाला राज्य हरियाणा, सर्वाधिक साक्षरता वाला राज्य केरल, सबसे कम साक्षरता वाला राज्य बिहार, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य राजस्थान। अंडमान द्वीप में देखो बैरन द्वीप, नारकोंडम, बारातांग, दक्कन ट्रैप महाराष्ट्र में है, है ना। धिनोधर पहाड़ी ये कहाँ पर है? गुजरात में है। ये चीज याद रखनी है। क्षेत्रफल के आधार पर न्यूनतम वनारक्षण देखो, क्षेत्रफल के आधार पर शीर्ष वनारक्षण वन राज्य देखो, है ना। तो शीर्ष पर क्षेत्रफल की दृष्टि से मिजोरम, लक्षद्वीप, है ना, मिजोरम, अंडमान, मणिपुर, यहाँ पर हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश यहाँ पर है, है ना। और शीर्ष वृक्षावरण, वृक्षावरण प्लस वनावरण राज्य तो मध्य प्रदेश है, अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और महाराष्ट्र। शीर्ष मैंग्रोव वनावरण पश्चिम बंगाल, गुजरात, अंडमान निकोबार, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा हैं। तो ये सभी को याद रख लेना इसी प्रकार से, ठीक है। ये न्यूनतम वनावरण है, ये शीर्ष वनावरण है, ये क्षेत्रफल के आधार पर शीर्ष वनावरण वृक्षावरण राज्य हैं, वृक्षावरण राज्य हैं, और ये शीर्ष वृक्षावरण प्लस वनावरण राज्य है, ठीक है। तो ये चीज आपको याद रख लेनी है और इतनी चीजें आपको याद रखना है और सभी को वीडियो को लाइक कर देना है। ये चीजें आपकी आपको याद रखनी है, महत्वपूर्ण फैक्ट हैं जो आपको कहीं मिलने वाले नहीं है, इनको सभी को याद रख लेना है, ठीक है। इस वीडियो को लाइक सभी को करना है और शेयर कर देना है, ठीक है दोस्तों। टेलीग्राम ग्रुप से सभी को जुड़ना है। टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ने के लिए आपको जो है टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करना है, उसमें सर्च करना है I A S study track, ठीक है, और ज्वाइन हो जाना है। बहुत सारे लोग इसमें जुड़ चुके हैं और बहुत सारे पर्यावरण से संबंधित वीडियो आपके जो है प्रेषित किए जा चुके हैं, वो जरूर देखें। पूरी की पूरी प्ले लिस्ट है तो चैनल पर जाकर जरूर देखना। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। जय हिंद।